Hello guys, this video is about class 11 maths chapter number 3 exercise 3.1 which is based on the trigonometric functions. So we will see all the questions from class 11 chapter 3 exercise number 3.1. Okay, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज बता दूं इसमें कि मैंने जो introduction का इसका वीडियो बनाया था उसमें आपको बहुत अच्छे तरीके से समझाया था कि ये डिग्री को रेडियन में कैसे करते हैं और रेडियन को डिग्री में कैसे करते हैं। एंड उसके अलावा जैसे अपने को कोई सर्कल गिवन है उसका अपने को जैसे कोई डिस्टेंस फाइंड करना है या उसका अपने को क्या करना है कि अगर कोई चाप है, आर्क है, आर्क की लेंथ फाइंड करनी है या फिर उसकी रेडियस फाइंड करनी है, ठीक है, तो वो अपन कैसे करते हैं वो मैंने बहुत अच्छे तरीके से समझाया था आपको वहां पे introduction वाले वीडियो में। बट यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा शॉर्ट में आपको बता देता हूं कि वो क्या था अपना। तो सबसे पहले देखिए, मैंने वहां पे आपको बोला था कि आपको सिर्फ दो चीजें याद रखनी है। एक तो ये याद रखना है कि इस सर्कल का, सर्कल का जो है सरकमफ्रेंस क्या होता है, सर्कल का सरकमफ्रेंस टू पाई आर होता है। सर्कल का परिधि जो है वो टू पाई आर होता है, ठीक है। ये चीज अगर आपको पता है। एंड दूसरी चीज मैंने क्या बताई थी कि पाई जो है, pi radian, pi radian equal to 180 degree होता है। ये दो चीजें अगर याद है ना तो इस, इस एक्सरसाइज में, exercise number 3.1 of chapter 3, you will not see any issue और you will not face any issue, that is my guarantee. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये दोनों चीजें हैं। यहां पे देखिए क्या है कि ये जो 2 पाई है ना, वो क्या है, 2 पाई इज द एंगल। एंगल कौन सा कि एक जैसे ये सर्कल है, इस सर्कल, ये सर्कल का सेंटर है, इस सर्कल के सेंटर पे जैसे अपन यहां से अगर स्टार्ट करके वापस से अगर यहीं पे आ गए ना, तो ये कितना एंगल बना था, ये 2 पाई का एंगल बना था। तो मान लो कि मैंने यहां पे स्टार्ट किया था, यानी कि ये मेरे पॉइंट से स्टार्ट करके मेरा घूम के मैं वापस यहां पे आया हूं, यानी कि मेरा एंगल 2 पाई का हुआ है। मेरा अगर रेडियस आर था तो इस, इस जो सरकमफ्रेंस है ना, इसके बाहर बाहर चक्कर लगा के मैंने कितना डिस्टेंस जो है वो कंप्लीट किया है, वो मेरा 2 पाई आर है। तो यानी कि एंगल यहां पे आता है और आर यहां पे होता है। तो सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला याद है, जहां पे अपना 2 पाई एंगल है तो 2 पाई रख दिया था। अगर आप, आपको छोटा सा पार्ट दे रखा है, सिर्फ इतना ही दे रखा है, तो इसके बीच में जितना आपका एंगल बना होगा, जैसे यहां पे अगर आपका एंगल थीटा बना है तो यहां पे आप थीटा रख देना और यहां पे इसकी रेडियस जितनी है वो, तो आपके पास में इसकी डिस्टेंस आ जाएगी और या फिर इसकी लेंथ आ जाएगी, ठीक है, इस आर्क की लेंथ आ जाएगी। क्लियर है। दूसरी टाइप के जो क्वेश्चन है इसमें वो क्या है कि रेडियन को डिग्री में बदलना है, डिग्री को रेडियन में। भाई आपको कंफ्यूजन हो सकता है कि 180 बट्टे पाई करना है या पाई बट्टे 180 करना है। मैंने बहुत आसान तरीके से बताया था, कोई फॉर्मूला आपको याद नहीं रखना, बस कॉमन सेंस यूज करना है। एंड वो कॉमन सेंस क्या है, देखिए, find the radian measure of the corresponding to the following degree measure.
डिग्री मेजर दे रखा है अपने को 25 डिग्री, इसको रेडियन में बदलना है। भाई देखिए पहला पार्ट स्टार्ट करते हैं कि 25 डिग्री दे रखा है। मैंने आपको बताया था कि भाई डिग्री को कैंसिल करने के लिए अपन क्या करेंगे, डिग्री से डिवाइड करेंगे, राइट। और डिग्री क्या कहां पे आता है, 180 में आता है, 180 के ऊपर डिग्री होता है ना, 180 से अपन डिवाइड कर रहे हैं इसको, तो 180 से डिवाइड कर रहे हैं तो इसको मल्टीप्लाई कर दो पाई रेडियन से। ये क्यों किया है मैंने 180 से डिवाइड क्यों किया है, क्योंकि मुझे डिग्री डिग्री कैंसिल करना था। यहाँ पे डिग्री में दे रखा ना, डिग्री डिग्री कैंसिल करना है, यानी कि 180 डिग्री से मैंने डिवाइड किया। अभी मैं क्या बोल सकता हूं कि मेरे पास में ये डिग्री और ये डिग्री कैंसिल होगी, रेडियन बचेगा, तो जो मेरा आंसर आएगा वो रेडियन में आएगा। तो इस चीज को अपन क्या लिख सकते हैं कि पच्चीस बट्टे एक सौ अस्सी, या फिर इसको 5 से डिवाइड कर दो तो 5 तो ऊपर आ जाएगा और 36 नीचे आ जाएगा और ऊपर पाई भी है, तो 5 pi by thirty six radian, R A D से उसको रेडियन को लिखते हैं। ठीक है, ये क्लियर है आपको कि किस तरीके से इसको कन्वर्ट करते हैं। अगला देखिए अपना class 11 maths chapter 3 exercise number 3.1 question number 1 part 2। So इसके अंदर अपना क्या दे रखा है कि minus forty seven degree thirty minute दे रखा है। ठीक है भाई, इसको सोल्व करते हैं। चलो माइनस फोर्टी सेवन है, माइनस फोर्टी सेवन रख दिया। अब मैंने बताया था कि डिग्री को मिनट में कैसे चेंज, सॉरी मिनट को डिग्री में कैसे चेंज करते हैं, कि ये मिनट है, डेज का मतलब मिनट होता है। तो मैंने ये बताया था कि भाई 60 मिनट में जो है ना, 60 मिनट में है वो एक डिग्री होता है, या फिर एक डिग्री कितने में होता है, 60 मिनट में होता है। ठीक है, तो एक डिग्री में कितनी मिनट होती है, 60 मिनट होती हैं। ऐसे करके आप याद रख सकते हो इसको कि एक घंटे में एक तरीके से अपनी 60 मिनट होती है ना, तो वैसे ही एक डिग्री में 60 मिनट होती हैं, और वैसे ही एक डिग्री में अगर सेकंड आपको पूछे तो वो thirty six hundred, thirty six hundred second होती हैं, जिसको अपन डबल डैश से डिनोट करते हैं। ठीक है, 47 डिग्री आ गया, आगे 30 मिनट दे रखा है, 30 मिनट को अगर डिग्री में बदलेंगे तो कितना हो जाएगा, thirty by thirty by sixty degree. 60 से डिवाइड करेंगे इसको अगर डिग्री में चेंज करना है तो, तो ये ऊपर डिग्री का साइन लगा दिया, यानी कि वन बाई टू। तो इस चीज को अपन माइनस फोर्टी सेवन डिग्री एंड उसके आगे 30 मिनट है उसकी जगह पे वन बाई टू मिनट लिख दिया, वन बाई टू डिग्री लिख दिया। ठीक है, तो 47 डिग्री और वन बाई टू डिग्री, ये दो जगह पे डिग्री ना लिख के अपन इसको एक साथ भी कर सकते हैं यहाँ पे डिग्री। ठीक है, तो यहाँ पे अपन एक साथ पे डिग्री छोड़ देंगे, यानी कि 47 सही एक बट्टे दो, सैतालीस सही एक बट्टे दो अपना क्या आ जाएगा, डिग्री आ जाएगा। इस चीज को अपन कैसे लिख सकते हैं कि सैतालीस दूनी कितना होता है, 94 प्लस 1 यानी कि 95, तो माइनस का जो है वो 95 बाई टू डिग्री आ गया अपना। इसको अपने को किस में कन्वर्ट करना है, रेडियन में। क्या करेंगे भाई, किससे डिवाइड करेंगे, डिग्री कैंसिल करना है तो डिग्री से डिवाइड करेंगे, यानी कि अपन क्या करेंगे, माइनस का 95 बाई टू, और इसको किससे डिवाइड करेंगे, 180 से, राइट। तो इसके नीचे अपन लिखेंगे 180 डिग्री, नीचे 180 लिखा है तो ऊपर में पाई लिखो, पाई रेडियन, क्योंकि भाई दोनों एक चीज है ना, ये pi radian equal to 180 degree होता है, मैंने बताया था ना। तो एक तरीके से अपन सेम ही चीज लिख रहे हैं यहाँ पे, ये दोनों को अपन कैंसिल भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे अपने को डिग्री कैंसिल करना था तो ये डिग्री डिग्री कैंसिल हो जाएगा यहाँ पे, क्लियर। तो उसके बाद में कितना बच जाएगा अपने पास में कि माइनस का 95 तो ऊपर है और नीचे अपने पास में कितना बच जाएगा 18 और 2 यानी कि 36, 360, ठीक है। ये किसमें आ गया, रेडियन में, रेडियन में, क्योंकि डिग्री से डिग्री कैंसिल हो गए, यहाँ पे अपने पास में रेडियन आ गया, यानी कि रेडियन में अपना आंसर आ जाएगा। और इसको अपन डिवाइड कर लो, 5 से काट लो, यदि 5 से काटना है तो कितना आ जाएगा, ऊपर तो 19 आ जाएगा और नीचे आ जाएगा फाइव सेवन एंड टू, तो 19 बाई सेवेंटी टू एंड पाई भी था अपना, तो पाई भी लगा देंगे यहाँ पे, तो 19 बाई सेवेंटी टू रेडियन अपना क्या आ गया आंसर, 19 बाई सेवेंटी टू पाई रेडियन आंसर आ गया, ठीक है। ये अपना पार्ट नंबर 2 था। आगे देखिए इसका पार्ट नंबर 3। पार्ट नंबर 3 में अपने को क्या गिवन है कि 240 डिग्री दे रखा है। 240 डिग्री का मतलब कितना हुआ, 240 डिग्री का मतलब हुआ कि भाई 240 लिख दिया अपन ने एंड उसके नीचे 180 लिख देंगे और उसको पाई से मल्टीप्लाई कर देंगे, क्लियर है। तो अपना आंसर कितना आ जाएगा, देखिए यहाँ पे इसको अगर 6 से काटेंगे तो ये 0 से 0 कट गया और नीचे 3 आ गया, ऊपर 4 आ गया, 6 से काटेंगे तो राइट, तो 4 पाई बाई 3, क्लियर है, एंड 4 पाई बाई 3 रेडियन, ये आपका आंसर आ गया। बहुत आसान है ये चीज है, बस आपको किससे डिवाइड करना है इसका मैंने बता दिया आपको कि भाई डिग्री है, डिग्री को कैंसिल करने के लिए डिग्री से डिवाइड करेंगे और डिग्री में क्या होता है 180 होता है, यानी कि 180 से डिवाइड करेंगे। 180 से डिवाइड कर रहे हैं तो मल्टीप्लाई पाई से ही करेंगे फॉर श्योर, राइट। अभी देखिए अगले पार्ट में क्या दे रखा है अपने को, 520 डिग्री दे रखा है। 520 डिग्री का ये सॉरी इस वाले क्वेश्चन में ये माइनस का साइन भी था तो माइनस का साइन एज इट इज रहेगा अपना। फोर्थ वाला पार्ट देखिए, फोर्थ वाले पार्ट में 520 डिग्री दे रखा है अपने को, तो 520 डिग्री का मतलब कितना हो जाएगा, 520 डिग्री है डिवाइडेड बाई 180 डिग्री, राइट, क्योंकि अपने को किसमें डिवाइड करना है, अपने को रेडियन में, तो डिग्री डिग्री कैंसिल करने के लिए 180 से डिवाइड किया और पाई रेडियन। अभी देखिए डिग्री से डिग्री कैंसिल और ये अपने पास में 0 से 0 कैंसिल, अगर इसको अपन किससे काटेंगे, 2 से काट लेते हैं तो ऊपर कितना बच जाएगा अपने पास में 26 बच जाएगा और नीचे अपने पास में 9 और ऊपर पाई भी, तो 26 पाई बाई 9 रेडियन अपना आंसर आ गया, 26 पाई बाई 9 रेडियन, क्लियर है। तो ये अपना आंसर आ गया। देखिए गाइज आसान बहुत है, अगर ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया है तो बहुत अच्छी बात है। इस वीडियो को आप एक बार लाइक जरूर कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं अगला क्वेश्चन। ये क्वेश्चन है अपना class 11 maths chapter 3 exercise 3.1 question 2, ठीक है। क्वेश्चन 2 के ये पार्ट्स हैं अपने पास में, इनको अगर अपन सोल्व करेंगे, पहला पार्ट देखिए, यहाँ पे ग्यारह बटे सोलह दे रखा है और किसमें दे रखा है, फाइंड द डिग्री मेजर, ये अपने को रेडियन में दे रखा है, corresponding to the following radian measures, ये रेडियन में गिवन है अपने को, ठीक है, इसको अपने को डिग्री में फाइंड करना है। करते हैं भाई, देखिए सबसे पहले पहला पार्ट अपन देखते हैं, इसमें क्या है अपने पास में इलेवन बाई सिक्सटीन, यहाँ पे कुछ लिखा हुआ नहीं है लेकिन यहाँ लिखा हुआ फॉलोइंग रेडियन मेजर, यानी कि ये अपना रेडियन में है, इसको डिग्री में बदलना है, यानी कि रेडियन कैंसिल करना पड़ेगा। रेडियन किसके साथ में आता है भाई, पाई रेडियन होता है, तो यानी कि पाई से डिवाइड करो, पाई रेडियन से डिवाइड करो इसको, पाई से डिवाइड करोगे तो मल्टीप्लाई किससे करोगे, डिग्री से करोगे, 180 डिग्री से, राइट। यहाँ पे रेडियन से रेडियन कैंसिल हो जाएगा एक तरीके से, यहाँ पे कितना बचेगा कि अपना आंसर कितना आएगा, ग्यारह बट्टे सोलह, ठीक है, और पाई का मतलब कितना हो गया बाईस बट्टे सात, तो बाईस यहाँ पे लिख दें और सात ऊपर चला जाएगा, तो बाईस बट्टे सात एंड उसके आगे 180, ठीक है। तो ये अपना एक तरीके से डिग्री में आंसर आ गया। बट अगर इसको आपको आगे ब्रेक करना है तो इसको अपन आगे भी ब्रेक कर सकते हैं, और आगे ब्रेक करने का मतलब क्या है, देखो 11 से अगर इसको कट करेंगे तो एक आएगा ऊपर और यहाँ पे दो आ जाएगा, यानी कि, और यहाँ पे अगर इसको आगे और कट करेंगे तो चार चौके सोलह और चार से करेंगे तो अ, चार चौके सोलह, चार पंजो बीस, पैंतालीस डिग्री हो गया, राइट। तो पैंतालीस बाई कितना आ गया, पैंतालीस इंटू सात बट्टे आठ, ठीक है। तो सात से मल्टीप्लाई कर लेते हैं ऊपर, तो कितना आ जाएगा अपने पास में, सात पंजो पैंतीस और सात चौके अट्ठाईस और तीन इकतीस, तीन सौ पंद्रह बट्टे आठ, ये डिग्री में आ गया। अभी इसको मिनट और सेकंड में भी बदलना है तो कैसे बदलेंगे, देखिए सबसे पहले आप इसको डिवाइड कर दो, पूरा पूरा कितना होता है वो डिवाइड कर दो। तो देखिए आठ से अगर डिवाइड करूँगा मैं तो आठ तिया चौबीस, बच गया कितना ती, ए, बच गया कितना सात, पिचहत्तर हो गए सेवेंटी फाइव, आठ नहीं में बहत्तर, राइट। आठ को नाइन से मल्टीप्लाई करूँगा तो एट नाइन जा सेवेंटी टू, बच गया कितना अपना थ्री और थ्री बाई एट, क्लियर। तो थ्री बाई एट अपना डिग्री आ गया, ठीक है। थर्टी नाइन सही तीन बटे आठ डिग्री आ गया। इस चीज को अगर आपको ब्रेक करना है ना तो कैसे करोगे आप, थर्टी नाइन को अलग लिख दो, थर्टी नाइन डिग्री को आपने अलग लिख दिया, ठीक है, लिख दिया जी। तीन बट्टे आठ जो है थ्री बाई एट है, उसको अपने को फिर से डिवाइड करना है मिनट में, तो तीन बट्टे आठ का मतलब कितना हो गया, तो तीन बट्टे आठ, और इसको अगर मैं मिनट में चेंज करूँगा तो मुझे साठ से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और मिनट का साइन लगा दिया, यानी कि ये एक सौ अस्सी बट्टे आठ हो गया मेरा। एक सौ अस्सी बट्टे आठ का मतलब कितना हो गया, इस चीज को मैं क्या लिख सकता हूं कि थर्टी नाइन डिग्री प्लस एक सौ अस्सी मिनट बाई आठ मिनट। तो इसको अगर मैं डिवाइड करूँगा आठ से फिर से तो कितना आ जाएगा मेरे पास में, आठ दूनी सोलह, राइट, आठ दूनी सोलह आ गया, उसके बाद में चार बच गया, ए, दो बच गया बीस, तो आठ दूनी सोलह फिर से, तो बाईस क्या आ गया मेरे पास में, मिनट आ गया, और कितना बच गया, चार, चालीस, राइट, चार बट्टे आठ बच गया, चार बट्टे आठ का मतलब एक बट्टे दो बच गया, ठीक है। तो ये सही एक बट्टे दो, या फिर उसको चार बट्टे आठ लिख देता हूं, चलो मैं चार बट्टे आठ लिख देता हूं, ठीक है, चार बट्टे आठ बच गया। थर्टी नाइन डिग्री है प्लस बाईस मिनट और चार बट्टे आठ मिनट, ये भी मिनट में ही है। तो इस चीज को अपन आगे कैसे लिख सकते हैं अगेन से कि थर्टी नाइन डिग्री है प्लस तीन बट ये कितना बाईस मिनट हो गया, ठीक है, एंड उसके आगे क्या है, प्लस में चार बट्टे आठ मिनट और है, तो चार बट्टे आठ मिनट को अगर मैं सेकंड में बदलूंगा तो सिक्सटी से फिर से मल्टीप्लाई कर दूं, यानी कि एक बट्टे दो हो गया इसका मतलब, राइट। ये सेकंड है, डबल डैश लगेगा, तो इसका मतलब दो आ गया नीचे, दो से इसको करूंगा तो थर्टी आ गया, क्लियर है। तो थर्टी सेकंड हो गया मेरे पास में। तो मेरा आंसर क्या आ गया, एक इसको ऐसे भी लिख सकते हैं अपन थर्टी नाइन मिनट और बाईस, सॉरी थर्टी नाइन डिग्री बाईस मिनट और तीस सेकंड। तो इसको ऐसे भी कर सकते हैं कि थर्टी नाइन डिग्री बाईस मिनट एंड तीस सेकंड, थर्टी सेकंड। ये अपना क्या आ गया, आंसर आ गया। ये आपको समझ में आ गया होगा कि कन्वर्ट कैसे करते हैं। मिनट में चेंज करने के लिए जो आपका बच गया है ना, जो चीज आपकी बची थी उसको अपन ने साठ से मल्टीप्लाई किया था, क्लियर है। एंड सेकंड में बदलने के लिए जो बचा था उसको फिर से अपन ने साठ में कर दिया है, उस वो सेकंड में आ गया है। क्लियर है ये चीज, ठीक है। चलिए अगला पार्ट देखिए इसका। अगला पार्ट जो है इसमें थोड़ा सा कैलकुलेशन था तो टाइम लग गया है अपने को। अगला पार्ट देखिए कि माइनस का फोर गिवन है अपने को, माइनस का फोर भी अपन इसी तरीके से करेंगे। पार्ट नंबर टू देखते हैं यहाँ पे, ठीक है। माइनस का फोर गिवन है किसमें, रेडियन में, ऊपर दे रखा था ना कि रेडियन में मेजर दे रखे हैं अपने को, यहाँ पे ऊपर देखिए रेडियन में मेजर गिवन है अपने को, माइनस का फोर रेडियन है, इसको डिवाइड करेंगे किससे, पाई रेडियन से, क्योंकि रेडियन रेडियन कैंसिल करना है तो पाई होता है रेडियन में एंड वन एट्टी होता है अपना डिग्री में, ठीक है। ये चीज अपने पास में आ गई। यहाँ पे देखिए रेडियन से रेडियन कैंसिल हो गया तो अपने पास में क्या आ गया, माइनस का चार और बट्टे बाईस और इंटू सात इंटू एक सौ अस्सी, ठीक है। ये अपने पास में आ गया डिग्री में, तो चार बट्टे बाईस इंटू सात और इसके मल्टीप्लाई में है वन एटी। अब इसको काट लेते हैं अपन, ग्यारह से काट लेते हैं, सॉरी ग्यारह से नहीं अपन दो से काट लेते हैं, तो ऊपर आ गया अपने पास में दो, दो इंटू सात यानी दो इंटू सात यानी कि माइनस का चौदह डिवाइडेड बाई ग्यारह इंटू एक सौ अस्सी डिग्री। इसको मल्टीप्लाई कर लो, यहाँ पे लिख लेते हैं चलो, तो अठारह चौके कितना हो गया अपना बहत्तर, और अठारह एकम अठारह और सात पच्चीस, ठीक है, दो सौ बावन हो गया, पच्चीस सौ बीस बट्टे ग्यारह डिग्री आ गया। ग्यारह से फिर से डिवाइड करेंगे यानी कि ग्यारह दूनी बाईस हो गया अपने पास में, राइट। एंड उसके बाद में कितना बच गया, तीन बच गया, बत्तीस हो गया, तो ग्यारह दूनी बाईस फिर से, फिर कितना बच गया, दस बच गया, एक सौ दस हो गया, दस बच गया यानी कि सौ हो गया, यानी कि ग्यारह नहीं निन्यानवे, तो दो सौ डिग्री आ गया और उसके बाद में एक बट्टे ग्यारह बच गया। तो एक बट्टे ग्यारह को फिर से अपन क्या करेंगे, उसमें डिवाइड कर देंगे, किसमें, एक बट्टे ग्यारह को अपन साठ से मल्टीप्लाई कर देंगे तो मिनट में आ जाएगा, यानी कि साठ बट्टे ग्यारह। तो इसका मतलब कितना हो गया, ग्यारह पंजे पचपन, पांच मिनट हो गया ना, तो इसका मतलब पांच मिनट हो गया। और पांच मिनट के आगे कितना बच गया अपना, पांच बट्टे ग्यारह अगेन बच गया, उसको अपन साठ से करेंगे तो यानी कि वो सेकंड में आ गया। तो छह पंजे तीन सौ, तीन सौ यानी कि कितना आ गया अपने पास में कि दो सौ उनतीस, टू ट्वेंटी नाइन डिग्री और ये फाइव मिनट, क्लियर है। एंड उसके आगे छह पंजे तीस, तीन सौ डिवाइडेड बाई ग्यारह, यानी कि ग्यारह को तीन सौ से डिवाइड करेंगे तो ग्यारह दूनी बाईस, बच गए आठ, तो अस्सी हो गया, तो ग्यारह सात सतहत्तर, राइट। तो 27 अराउंड, ऑलमोस्ट 27 आएगा, 27 सेकेंड। तो ये अपने पास में आंसर आ गया पार्ट नंबर 2 का, two twenty nine degree 5 minute and 27 second. Clear है, ठीक है। थोड़ा सा कैलकुलेटिव है ये चीज निकालने के लिए, बाकी आप इतना भी अगर डायरेक्टली आंसर लिख दोगे तो सही रहेगा। अगर आपका ऑप्शन में आता है तो आपको डायरेक्टली मैच करना पड़ेगा, मतलब कि कौन सा ऑप्शन सही है, वरना आप इतना भी आंसर छोड़ सकते हो, ठीक है। देखिए इसका अगला पार्ट देखते हैं। पार्ट नंबर 3 में अपने को क्या गिवन है कि 5 पाई बाई 3 गिवन है ना। यहाँ पे जो अपने को दे रखा है ना मेजर, वो, वो ध्यान में रखना है कि अपने को यहाँ पे रेडियन गिवन है तो अपन इसको रेडियन में ही मानेंगे, यानी कि अपने पास में कितना दे रखा है, 5 पाई बाई 3 रेडियन दे रखा है। अभी इसको अपने को किस में चेंज करना है, डिग्री में चेंज करना है। डिग्री में चेंज करने के लिए रेडियन काटना पड़ेगा, यानी कि रेडियन को कैंसिल आउट करना पड़ेगा। एंड रेडियन कैंसिल आउट कब होगा, जब इसको मैं पाई रेडियन डिवाइड करूंगा, राइट, तभी तो मेरा radian radian cancel out, cancel out होगा। एंड उसके बाद में मुझे 180 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, बिकॉज ये कैंसिल आउट किया ना, पाई यहाँ पे डिवाइड किया तो 180 से मल्टीप्लाई करना है। रेडियन से रेडियन कैंसिल हो गया, पाई से मेरा पाई कैंसिल हो गया, five pi by five by three, और 3 से मैं इसको डिवाइड करूंगा, यानी कि ये मेरे पास में 60 आ गया, 60 डिग्री, 60 इंटू 5 यानी कि 300, 300 डिग्री मेरे पास में आंसर आ गया। ये क्या था अपना पार्ट नंबर 3 था, क्वेश्चन नंबर 1, ठीक है, question 1 पार्ट 3। अभी देखते हैं अगला question 1 पार्ट 4। पार्ट 4 में क्या गिवन है अपने को, पार्ट 4 में अपने को क्या गिवन है कि सेवन पाई बाई सिक्स है। इसको अगर अपने को रेडियन में दे रखा है, ये रेडियन में गिवन है अपने को, इसको डिवाइड करना है किससे, पाई रेडियन से। क्यों, रेडियन रेडियन कैंसिल आउट करने के लिए। एंड देन मल्टीप्लाई करो 180 डिग्री से, रेडियन से रेडियन कैंसिल आउट हुआ, पाई से पाई हुआ, 6 से इसको डिवाइड करेंगे तो ये 30 आ गया, सेवन इंटू थ्री कितना आ गया, 210, सात या इक्कीस, तो 210 डिग्री, 210 डिग्री अपना क्या आ गया, आंसर आ गया रेडियन की, ए, डिग्री की फॉर्म में। क्लियर है। तो देखिए गाइज, मैंने दोनों टाइप के क्वेश्चन बताए हैं एंड आपको जो भी इसमें डाउट था, आई एम प्रीटी श्योर कि वो आपका कंफ्यूजन दूर हो गया होगा कि आपको पाई बट्टे एक सौ अस्सी करना होता है या एक सौ अस्सी बट्टे पाई करना होता है। क्लियर है ना। अगर अभी भी आपको कुछ डाउट है तो मुझे कमेंट में लिख के आप जरूर बताओ। आगे वाला क्वेश्चन देखते हैं।
तो ये अपने पास में exercise number 3.1 chapter 3 class 11 question number 3, ठीक है। क्वेश्चन 3 अपन देखते हैं कि a wheel makes 360 revolution in 1 minute. 360 revolutions in 1 minute, एक मिनट में जो है वो 360 चक्कर लगा लेता है। भाई कोई जो एक अपने सर्कल बनाया, ठीक है, वो सर्कल क्या है कि ये घूम रहा है, ये टायर है, ये घूम रहा है, वो क्या करता है कि 360 चक्कर लगा लेता है। 360 चक्कर लगा लेता है कितनी देर में? 360 चक्कर लगा लिया उसने एक मिनट में, यानी कि एक मिनट में उसने कितने 360 राउंड्स लगाए हैं, ठीक है। Through how many radians does it turn in 1 second? भाई एक सेकंड में कितने रेडियन चला है? एक बात बताओ मुझे कि एक मिनट में या फिर एक राउंड लगाने में, एक मिनट नहीं एक राउंड लगाने में यहां से चल के टायर, टायर वापिस यहीं पे आ गया, या इस टायर पे अपन नहीं चल रहे हैं, ये मान लो कि इस टायर को अपन अगर घुमा रहे हैं तो अपना क्या होगा, ये टायर थोड़ा सा आगे जाएगा, राइट। तो इसको अपन ने घुमाया तो ये टायर यहां पे गया, यानी कि ये वाली पार्ट जो है वो नीचे आके घूम के यहां पे आ गया, क्लियर। ये वाला पार्ट यहां पे आ गया ना, टायर को ऐसे ऐसे घुमा रहे हैं अपन, तो घुमा रहे हैं तो क्या ये वाला पार्ट जो है वो घूमता घूमता ऐसे आएगा ना, तो एक तरीके से ये पार्ट अपना घूम रहा है। तो ये पार्ट घूमते घूमते यहां पे, यहां से लेकर के अगर यहां तक वापस आया है पॉइंट, यानी कि वो डिस्टेंस जो है वो एक तरीके से इसकी सरकमफरेंस हो गई। तो कितनी डिस्टेंस इसने कंप्लीट की है वो इसकी सरकमफरेंस के बराबर है, ठीक है। तो यहां पे देखिए अपने को दे क्या रखा है कि भाई 360 चक्कर लगाता है, एक चक्कर लगाने में इसने कितनी डिस्टेंस तय की, कितनी डिस्टेंस पूरी की है, वो इसकी सरकमफरेंस के बराबर है। कितना एंगल कंप्लीट किया है, देखिए ये अपना सर्कल का सेंटर था, यहां से घूम करके मान लो ये इसकी रेडियस थी, यहां से ऐसे घूम रहा है क्लॉकवाइज मान लो या एंटी क्लॉकवाइज मान लो, डजेंट मैटर, यहां से घूम करके अपने पास में 360 डिग्री आ गया है, ठीक है। एंगल कितना बनाता है 360 डिग्री, यानी कि एक रिवॉल्यूशन में, एक रिवॉल्यूशन या राउंड में, एक राउंड, एक राउंड में कितने डिग्री का एंगल बनाता है ये 360 डिग्री का बनाता है, ठीक है। अभी देखो इतने राउंड बनाए हैं तो इतने राउंड में कितना डिग्री का एंगल बनाया है इसने टोटल, तो एक मिनट में, एक मिनट में, एक मिनट में कितने एंगल बनाएगा, कितना डिग्री का एंगल बनाएगा, 360 राउंड में कितना बना रहा है, देखो 360 राउंड इंटू 360 डिग्री, 360 डिग्री क्यों कर रहे हैं भाई, क्योंकि एक राउंड में 360 कर रहा है तो 360 राउंड में कितना, 360 इंटू 360 डिग्री का इतना डिग्री का एंगल बनाएगा। एक मिनट में इतना डिग्री का एंगल बना रहा है, वो बोला कि एक सेकंड में कितना डिग्री का एंगल बनाएगा, एक सेकंड में, यानी कि सेकंड करना, मिनट को सेकंड में करने के लिए क्या करते हैं अपन, 60 से डिवाइड करते हैं ना, तो एक सेकंड में अगर अपने को एंगल निकालना है यानी कि इसका वन सिक्सटीएथ हो जाएगा, यानी कि 360 इंटू 360 डिवाइडेड बाई 60, ये अपने पास में डिग्री में आ गया। ये एंगल किसमें आ गया, डिग्री में एंगल आ गया अपने पास में। और इसको अगर डिवाइड करेंगे छह से छह, सॉरी जीरो से जीरो, और ये छत्तीस, छत्तीस छक्का दो सौ सोलह, तो दो सौ सोलह हो गया इक्कीस सौ साठ डिग्री। ये क्या आ गया अपने पास में, एंगल आ गया कितना, एक सेकंड का एंगल आ गया 2160 डिग्री। ठीक है, 2160 डिग्री आ गया। या फिर इसको आपको रेडियन में पूछना है, क्योंकि देखो यहाँ पे हाउ मेनी रेडियंस डिग्री में आ गया, रेडियन में अपन बता सकते हैं भाई कितना होता है। रेडियन में करने के लिए क्या करना पड़ेगा, 180 डिग्री से डिवाइड करो और पाई से मल्टीप्लाई करो, वो चीज तो अपने सीख लिया है। जीरो से जीरो कैंसिल, रेडियन से डिग्री से डिग्री कैंसिल, और ये 18 हो गया, और ये अपने पास में 216 है, डिवाइड कर दो, 18 कम 18 और 18 दूनी 36, यानी कि 12 पाई। तो अपने पास में आंसर क्या आ गया, 12 पाई। 12 पाई का एंगल बनाएगा कितना, कंप्लीट करेगा एक सेकंड में। ठीक है, तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए कि एक राउंड लगाया है तो उसमें उसने 2 पाई का एंगल कंप्लीट किया या फिर 360 डिग्री का किया है। ठीक है, यहाँ पे अगर डायरेक्टली 2 पाई भी रख देते तो ये कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं पड़ती, बट दैट डजेंट मैटर। ठीक है, क्लियर है ये। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो अपना class 11th maths chapter 3 exercise number 3.1 question number 4। Find the degree measure of the angle subtended at the center of the circle of radius 100 centimeter by an arc of length 22 centimeter. भाई क्या है, देखो मैं बताता हूं ये क्या बोल रहा है कि आपके पास में जो है वो एक सर्कल है। ठीक है, find the degree measure of the angle subtended at the centre of the circle, कि अपने को एक सेंटर, इसका सेंटर अगर ये था मेरे पास में, तो इसके सेंटर पे अपने को क्या बोला है कि एंगल कोई सबटेंड कर रहा है, इसके एंगल पे कोई भी, इसके सेंटर पे कोई भी एंगल बन रहा है, वो एंगल अपने को बताना है। फाइंड द डिग्री मेजर, और ये किसमें बताना है, डिग्री में बताना है अपने को, degree measure. Centre of the circle, radius इसकी दे रखी है अपने को 100 सेंटीमीटर, 100 सेंटीमीटर इसकी रेडियस दे रखी है, और आर्क लेंथ अपने को दे रखी है कितनी, आर्क लेंथ अपने को दे रखी है टू, 22 सेंटीमीटर। भाई एक बात बताओ मुझे कि मैंने जो आपको एग्जांपल्स करवाए थे उसमें एक चीज बताई थी कि ये जो वृत्त की परिधि है जिसको अपन सरकमफरेंस कहते हैं, तो सरकमफरेंस अपने अगर उसको मैं एल बोलूं तो सरकमफरेंस मेरे पास में वृत्त की सरकमफरेंस का फॉर्मूला क्या होता है, 2 पाई आर होता है। ये चीज क्लियर है ना। यहाँ पे 2 पाई क्या था, 2 पाई जो सेंटर पे पूरा एंगल 2 पाई था, इसीलिए अपने 2 पाई आर 2 पाई लिखा था यहाँ पे, यानी कि यहाँ पे एंगल आता है। तो लेंथ जो होती है ना, लेंथ क्या थी यहाँ पे देखिए, एल क्या था, 2 पाई अगर है तो एल क्या है, ये कंप्लीट लेंथ है क्योंकि सरकमफरेंस तो कंप्लीट है, राइट। अगर मुझे 2 पाई ना देकर के मुझे थोड़ा सा अगर थीटा एंगल दे रखा है यहाँ पे, तो मैं यहाँ पे अगर थीटा रखूंगा तो मेरे पास में ये वाली चीज आ जाएगी, सिर्फ इतनी ही चीज आ जाएगी अभी। और आर क्या है यहाँ पे, रेडियस है, क्लियर है। तो यहाँ पे L equal to R theta अपने पास में, या थीटा आर जो है वो अपना फॉर्मूला होता है।
ये एल क्या है, जहां पे एल जो है वो ये डिस्टेंस है, ये, ये एल है और ये अपने पास में रेडियस है। थीटा फाइंड करना है, बहुत आसान है भाई। देखिए ये जो थीटा आता है ना ये रेडियन में आता है, ये चीज ध्यान रखना आप। जो थीटा है अपने पास में दैट इज इन रेडियन, तो यहाँ पे एल कितना है अपने पास में 22 है, इक्वल टू थीटा का थीटा रख दिया और आर अपने पास में 100 है, ठीक है। तो थीटा कितने आ गए अपने पास में, थीटा ये 100 नीचे चला जाएगा यानी कि 22 बाई 100, ये रेडियन आ गया अपने पास में, इतना रेडियन आ गया, बाईस बट्टे सौ रेडियन। अपने को पूछा है कि डिग्री में बताओ, डिग्री में बताने के लिए अपन क्या करेंगे भाई, इसको पाई रेडियन से मल्टीप्लाई करेंगे, सॉरी पाई रेडियन से डिवाइड करेंगे एंड 180 से मल्टीप्लाई करेंगे। क्लियर, 180 डिग्री से, क्योंकि डिग्री में बदलना भाई, रेडियन रेडियन कैंसिल करना है, रेडियन से रेडियन कैंसिल। यहाँ पे पाई का मतलब कितना होता है बाईस बटे सात, तो थीटा इक्वल टू 22 बाई हंड्रेड, ये चीज लिख ली अपन ने। उसके आगे पाई है, यानी कि पाई का मतलब 22 बाई सेवन है, यानी कि 7 ऊपर चला गया इंटू 180 डिग्री, ठीक है। ये चीज क्लियर है ना, ये पाई मेरा डिवाइड में था तो इससे मल्टीप्लाई, नीचे वाले से मल्टीप्लाई हो जाएगा एक तरीके से, क्लियर है ना ये, क्योंकि बाईस बटे सात है तो इसके नीचे बाईस बटे सात है, ये अपने पास में 100 है तो 100 22 से मल्टीप्लाई हो गया है और 7 जो है वो ऊपर चला गया है। ये बेसिक चीज आपको पता होनी चाहिए ऑलरेडी। अभी देखो 22 से मैंने 22 कैंसिल कर दिया है, 0 से मेरा 0 कैंसिल हो गया है, यहाँ पे कितना बच गया, यहाँ पे बच गया मेरा अट्ठारह साते एक सौ छब्बीस, एक सौ छब्बीस डिवाइडेड बाई मेरा कितना आ गया 10, डिवाइडेड बाई 10। तो इस चीज को अपन क्या लिख सकते हैं, ये डिग्री में आ गया, तो या तो इतना डिग्री बोल दो या इसको अगर आपको चेंज करना है अगेन तो अगेन इसको चेंज कर लो, यानी कि 10 से डिवाइड करोगे तो 10 बार, अ, 12 बार तो कंप्लीट चला जाएगा, यानी कि 12 डिग्री, राइट, 10 एकम 10 बच गए 2, 20 26 हो गया तो 10 दूनी 20 बच गए 6, यानी कि छह बट्टे दस। तो इतना सही 12 सही छह बट्टे दस डिग्री बोल दो इसको, या फिर इसको अगर अलग अलग अपने को चेंज करना है तो क्या कर सकते हैं अपन, 12 तो एज इट इज रह जाएगा और छह बट्टे दस यानी कि छह बट्टे बारह डिग्री तो एज इट इज रह गया, छह बट्टे दस को मिनट में चेंज कर लो यानी कि 60 से मल्टीप्लाई कर दो, 0 से 0 कैंसिल, 36 हो गया, तो 12 डिग्री 36 मिनट, 12 डिग्री 36 मिनट ये अपने पास में एंगल आ गया जो कि इसने सेंटर पे बनाया है, ठीक है। तो थीटा की वैल्यू कितनी आ गई अपनी, 12 डिग्री 36 मिनट। क्लियर है गाइज। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए इसमें कि in a fung in a circle of diameter 40 centimetre the length of the chord is 20 centimeter, find the length of the minor arc of the chord. देखो भाई क्या दे रखा है, थोड़ा सा इसमें क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमा रखा है लेकिन आसान बहुत है। वही चीज है कि एक सर्कल दे रखा है, ठीक है जी। उसके बाद में क्या बोला है कि इस सर्कल का जो है वो डायमीटर 40 दे रखा है। डायमीटर यानी कि यहां से यहां तक मुझे कितना दे रखा है, 40 दे रखा है, ठीक है, मैंने 40 लिख दिया। चलो, तो डायमीटर 40 है तो इसका रेडियस कितना हो जाएगा, 40 बाई टू, यानी कि रेडियस इसका मेरा 20 हो गया। यहां से लेकर के यहां तक अगर मैं देखूंगा और या फिर यहां से देख यहां तक देखूंगा तो रेडियस डायमीटर का हाफ होता है ना, तो ये रेडियस मेरे पास में 20 20 आ गया, ठीक है। आ, आगे बोल रहा है कि the length of the chord is 20, ठीक है, डायमीटर 40 था उससे अपने रेडियस निकाल लिया। अभी बोल रहा है कि length of the chord is 20 centimetre. एक कोई कॉर्ड है इस पे जिसको अपन क्या कहते हैं, यहां पे कॉर्ड बना दिया, इसकी लेंथ जो है वो भी अपने पास में 20 सेंटीमीटर है, ठीक है। Length of the chord is also 20 centimetre. Find the length of the minor arc. Minor arc देखिए ये बाईस सेंटी, बीस सेंटीमीटर की है ना, तो इसमें दो आर्क बने हैं, एक तो ये बड़ा वाला आर्क बन गया है, अभी एक जो छोटा वाला आर्क बन गया है। छोटा वाला आर्क कौन सा है कि यहां से लेकर के अपने पास में, और ये जो आर्क बना है ना ये वाला, ये अपने को फाइंड करना है, इसकी लेंथ यहां से लेकर के यहां तक की लेंथ अपने को फाइंड करनी है। देखिए क्वेश्चन अगर आपसे बनने को नहीं हो रहा है तो आप इसको देखिए, थोड़ा सा दिमाग लगाइए इसमें, थोड़ा सा क्वेश्चन को घुमाया है। क्या बोला है कि भाई ये अगर 20 सेंटीमीटर है तो मेरे पास में ये भी 20 होगा, क्योंकि ये भी तो मेरे पास में रेडियस है, तो ये भी मेरे पास में 20 सेंटीमीटर होगी। क्लियर है? ये अगर मैं यहां पे डालूंगा, यहां पे अगर मैं करूंगा तो ये भी मेरे पास में 20 सेंटीमीटर होगी। ये क्यों कर रहा हूं मैं, क्योंकि वो क्या बोल रहा है कि भाई इस लेंथ को फाइंड करो। इस लेंथ को अपन कब फाइंड कर सकते हैं कि अगर इस सर्कल का ये आर्क है, अगर ये एंगल अपने को दिया हो तो अपन क्या लगा देंगे, एंगल का जो फॉर्मूला होता है या फिर इसका एल का फॉर्मूला होता है, परिधि का, circumference formula is L equal to two pi R. So L equal to, अगर यहां पे मेरे पास में एंगल की वैल्यू अगर थीटा आ जाएगी तो मैं उसको आर से मल्टीप्लाई कर दूंगा, यानी कि मैं 20 से मल्टीप्लाई कर दूंगा, मेरे पास में एल आ जाएगा स्मॉल वाला। क्लियर है? ठीक है ना। तो ये मेरे पास में एंगल आ जाएगा, sorry length of the arc आ जाएगी। अभी मेरा काम है आर मेरे को दे रखा है कितना, 20 दे रखा है। अभी मेरा काम है थीटा निकालना। तो थीटा के लिए मैं क्या कर रहा हूं, ये चीज किया है मैंने कि ये 20 सेंटीमीटर हो गया, ये भी 20 हो गया, ये भी 20 हो गया। तो भाई एक बात बताओ, सबकी सब साइड बराबर हैं, 20 20 20, तो ये चीज पता होना चाहिए आपको, एक ट्रायंगल में अगर सब साइड बराबर हैं तो सब एंगल भी बराबर होंगे, यानी कि every angle is of 60 degree, सब बराबर है, यानी कि तीनों का एंगल का कितना होता है। अगर मैं इसको ऐसे मान लूं कि ओ मान लूं, इसको ए मान लूं, बी मान लूं, ठीक है, तो angle O plus angle A plus angle B equal to कितना, 180 डिग्री, ठीक है। And angle O equal to angle A equal to angle equal to angle B है, सबके सब एंगल बराबर हैं। क्यों है? वाई भाई, because these sides are equal. तो ये अपने पास में अगर तीनों इक्वल हैं तो इस एंगल को निकालने के लिए अपन क्या करेंगे, इसकी जगह भी ओ रख दो, इसकी जगह भी ओ रख दो, यानी कि थ्री ओ बराबर कितना आ गया वन, वन एटी, या फिर एंगल ओ इक्वल टू कितना आ गया, एंगल ओ इक्वल टू कितना आ गया अपने पास में three eight, one eighty by three, यानी कि सिक्सटी डिग्री, सिक्सटी डिग्री एंगल आ गया। ये सिक्सटी डिग्री एंगल आ गया है अपने पास में, ठीक है। अभी क्या बोला है अपने को कि L की वैल्यू फाइंड करो, तो L equal to R theta होता है। थीटा की वैल्यू अपन रखेंगे रेडियन में, तो रेडियन में कन्वर्ट करने के लिए इस चीज को अपन क्या लिख सकते हैं, सिक्सटी बाई सिक्सटी बाई डिग्री है, यानी कि वन एटी से डिवाइड करो इंटू पाई, यानी कि इसका डायरेक्टली भी आप अगर देखोगे तो पाई बाई थ्री होता है, या काट के यहाँ पे देखो तो पाई बाई थ्री, साठ डिग्री का मतलब पाई बाई थ्री होता है, यानी कि पाई बाई थ्री यहाँ पे रखूंगा मैं, यानी कि और मेरे पास में एल आ जाएगा। तो एल कितना आ गया मेरे पास में, थीटा की वैल्यू मैंने पाई बाई थ्री रखी और इंटू बीस रखी, यानी कि ट्वेंटी पाई बाई थ्री, ये मेरे पास में थीटा आ गया सेंटीमीटर में, सॉरी एल आ गया सेंटीमीटर में। तो यहां से यहां तक की अगर मैं डिस्टेंस देखूंगा तो बीस पाई बाई तीन मेरे पास में आंसर आ गया। क्लियर है गाइज? थोड़ा सा क्वेश्चन को घुमा रखा था लेकिन आसान बहुत था। होप ये आपको क्लियर हुआ है। अगर कुछ डाउट है तो मुझे क्वेश्चन, आ, मुझे कमेंट में लिख के जरूर बताइए। अगला क्वेश्चन देखिए, question 6, exercise number 3.1, trigonometric functions, chapter 3 class 11। If in two circles arc of the same length subtend angle 60 degree 75 degree at the center, find the ratio of their radii. यानी कि रेडियस का अपने को रेशियो निकालना है। यहां पे भी देखो सेम चीज, सेम टाइप का एग्जांपल मैंने करवाया था आपको एग्जांपल में कि आपको दो सर्कल दे रखे हैं, एक का जो है वो दोनों का लेंथ जो एक दोनों पे आर्क है उसकी लेंथ सेम है। एक मेरे पास में मान लेता हूं ये सर्कल है, एक मेरे पास में ये सर्कल है। अभी क्या बोला है कि एक दोनों की लेंथ सेम है, तो एक सेम लेंथ का मैं कोई आर्क लेता हूं, मान लो कि यहां से यहां तक, यहां से यहां तक का मैंने एक ले लिया, ठीक है। अगर ये लेंथ इतनी है तो इस वाले में जाहिर सी बात है कि यहां से मुझे एटलीस्ट यहां तक आना पड़ेगा, थोड़ा बड़ा रहेगा ना ये, तभी मेरे पास में, क्योंकि ये लेंथ और ये लेंथ इक्वल बोला है वो, तो बड़े वाले में थोड़ी दूर आएगा। यानी कि सेंटर पे अगर मैं देखूंगा तो कहने का मतलब है मेरा कि अगर ये मेरा कुछ एंगल बना था, दूसरा अगर ये मेरा पास में एंगल है तो ये वाला एंगल जो है वो मेरा बड़ा है, ये वाला एंगल मेरा छोटा है। देख के ही लग रहा है ना आपको, तो छोटे वाले पे अपना बड़ा एंगल बनेगा और बड़े वाले पे अपना छोटा एंगल बनेगा। देख के आपको कॉमन सेंस से आपको पता चल रहा है। तो ये मेरे पास में मैं मान लेता हूं कि कितना है, छोटा एंगल है, यानी कि 60 डिग्री गिवन है, और ये मेरे पास में 75 डिग्री गिवन है, ठीक है। अगर इसकी रेडियस मेरे पास में आर वन है, इसकी रेडियस मेरे पास में आर टू है, ये मेरे पास में अगर एल वन है, क्या L1 यानी कि ये इस चाप की, इस आर्क की लेंथ दे रखी है L1, एंड इसकी अगर लेंथ मेरे पास में L2 है, तो उसने क्या बोला है कि same length subtend, same length, arc की सेम लेंथ है, यानी कि L1 equal to L2 दे रखा है मुझे, L1 equal to L2 दे रखा है। और पूछा क्या है, R1 रेशियो R2 पूछा है, R1 रेशियो R2 पूछा है। पहले जो दे रखा है यहाँ पे उसी के रेशियो में आपको निकालना है, R2 बाई R1 मत लगा निकाल देना, R1 बाई R2 निकालना, क्योंकि पहले यहाँ पे ये वाला 60 वाला दे रखा ना, यानी कि पहले अपन इस वाले का लेंगे। तो L1 इक्वल टू L2 करूंगा मैं। L1 क्या होता है भाई, L, L1 फॉर्मूला याद नहीं है, परिधि सरकमफेरेंस का फॉर्मूला 2 पाई आर, 2 पाई की जगह मुझे क्या दे रखा है 60 डिग्री, तो L1 की जगह मैं क्या रख दूं 60 डिग्री, या फिर इसकी जगह पे मैं पाई बाई थ्री रख दूं, 60 डिग्री इक्वल, इक्वल टू कितना होता है मेरा पाई बाई थ्री होता है, into R one, pi by three into R one equal to मैं एल टू की वैल्यू रख रहा हूं। एल टू क्या है मेरा, एल टू सेकंड वाले का सरकमफेरेंस अगर होता तो टू पाई आर होता, टू पाई आर टू, यानी कि यहाँ पे सरकमफेरेंस नहीं, ये इतना ही पार्ट है, यानी कि 75 डिग्री, 75 डिग्री का मतलब 75 बाई एक सौ अस्सी इंटू पाई, एंड इस चीज को अपन आगे कैसे कर लेंगे इंटू आर टू। क्लियर है, क्योंकि आर टू अपना रेडियस है। ये दोनों चीज मैंने एल वन की वैल्यू रखी है, एल टू की वैल्यू रखी है। यहां पे देखिए अपन क्या करेंगे, पाई से अपना पाई कैंसिल हो गया दोनों साइड में, क्लियर है। यहां से अगर मैं डिवाइड करूंगा इसको 3 से तो ये कितना हो गया मेरे पास में 60 आ गया, ठीक है, ये 60 आ गया और ये मेरे पास में 75 है, इसको फिर से मैं डिवाइड कर दूंगा तो पंद्रह पांच पिचहत्तर और पंद्रह चौके साठ, और ये मेरे पास में आर वन है, ये आर टू है, मल्टीप्लाई में है देखिए अभी, sorry R one equal to five by four, यहाँ पे क्या आ गया मेरे पास में R one equal to five by four R two. अभी मुझे क्या पूछा है कि R one is to R two, भाई R one is to R two ratio क्या होता है, यानी कि आर वन बाई आर टू मुझे कितना आ गया मेरे पास में फाइव बाई फोर, यानी कि दोनों का रेशियो है ना, आर वन बटे आर टू का रेशियो पांच बटे चार आ गया, यानी कि इस चीज को अपन ऐसे भी लिख सकते हैं कि R one ratio R two equal to five by four, तो फाइव बाई फोर जो है वो अपना आंसर आ गया। यानी कि इसकी रेडियस जो है, जाहिर सी बात है इसकी रेडियस बड़ी होगी क्योंकि बड़ा सर्कल है ना ये, और इसकी रेडियस छोटी होगी, तो इसकी अगर 5 है तो इसकी 4 होगी, इसकी अगर 10 है तो इसकी 8 होगी, इसकी अगर 15 है तो इसकी 12 होगी। मतलब कि रेशियो दे रखा है, रेशियो दोनों का ये आ जाएगा, आर वन और आर टू का रेशियो। क्लियर है। देखिए क्वेश्चन आसान है, बहुत आसान क्वेश्चन है ये। अगला क्वेश्चन देखिए, Find the angle in the radian through which pendulum swings if its length is 75 centimeter and the tip describe the arc of the length. देखो भाई क्या बोला है इसने कि एक पेंडुलम है, पेंडुलम है, ठीक है, वो पेंडुलम की लेंथ दे रखी है इसने 75 सेंटीमीटर। अभी बोल रहा है वो कि यहाँ पे एक आर्क में घूम रहा है पेंडुलम। आपको पता है ना कैसा होता है कि यहाँ से अगर इसको छोड़ दिया है, ऐसे करके अगर छोड़ दिया तो ये ऐसे ऐसे घूमता रहता है। तो यहाँ पे ये बोल रहा कि आर्क की लेंथ अलग अलग दे रखी है, 10 सेंटीमीटर है तो क्या होगा, 15 है तो क्या होगा, 21 है तो क्या होगा, ठीक है। तो आर्क की लेंथ यानी कि एल अपने को दे रखा है, एक बार 10 दे रखा है, एक बार ये दे रखा है। तो क्या बोल रहा है कि find the angle in the radian through which the pendulum swings. तो ये एंगल फाइंड करना है अपने को, ये एंगल फाइंड करना है, एक तरीके से ये वाला एंगल अपने को फाइंड करना है। थीटा एंगल अगर है तो ये थीटा फाइंड करना है, ठीक है। ये लेंथ दे रखी है अपने को और ये लेंथ दे रखी है, यानी कि ये अपने पास में एक तरीके से रेडियस गिवन है 75, ये अपने को लेंथ गिवन है 10 और ये, और ये यहाँ पे अपने को थीटा पूछा है। भाई बहुत बहुत आसान है। देखिए क्या होता है, अपने पास में अपने को एक फॉर्मूला पता है। फॉर्मूला क्या, वृत्त की परिधि का, वृत्त की circumference of the circle, right. Circumference of a circle अगर वो L है इक्वल टू 2 पाई आर होता है मेरे पास में, लेकिन यहाँ पे 2 पाई आर ना होकर के मेरे पास में 2 पाई की जगह पे मैं थीटा मान लेता हूं, क्योंकि थीटा एंगल माना है, तो 2 पाई वहां पे एंगल है, तो theta into R, L equal to theta into R होता है। अगला देखिए कि L equal to R theta हो गया। अभी यहाँ पे L की वैल्यू अलग अलग दे रखी है, तो पहला पार्ट अगर मैं सोल्व करूंगा तो पहले पार्ट में मेरे पास में क्या दे रखा है, पहले पार्ट में दे रखा है कि L की वैल्यू 10 दे रखी है, इक्वल टू थीटा मेरे पास में मुझे फाइंड आउट करना है, इनटू आर, आर कितना है, आर यानी कि ये पूरी हाइट ऑफ है दैट पेंडुलम, ठीक है। तो पेंडुलम की हाइट कितनी है अपने पास में, लेंथ कितनी है 75, तो 75 आ गया, यानी कि 75, 10 बाई 75, या इस चीज को अपन कैसे लिख सकते हैं, थीटा इक्वल टू 75 नीचे चला जाएगा ना इसके, तो दस बट्टे पिचहत्तर, या फिर इसको अगर 5 से डिवाइड करेंगे तो दो बट्टे, अ, पंद्रह, दो बट्टे पंद्रह। और ये किस में आया है आपका, रेडियन में या डिग्री में? ये आपका आता है रेडियन में। यहाँ पे जो थीटा होता है वो रेडियन में होता है, तो थीटा की वैल्यू टू बाई फिफ्टीन आ गई अपने पास में। क्लियर है? बस थोड़ा सा आपको समझना है कि भाई ये कैसे है। यहाँ पे वीडियो को स्टॉप करके आप अगला वाला क्वेश्चन ट्राई करो सोल्व करने का, मैं आपको करवाता हूं, बट आप, आप अपना आंसर मैच करना कि आप सही किया है नहीं किया है। देखिए अगला क्वेश्चन कि 15 सेंटीमीटर गिवन है अपने को, यानी कि L equal to R theta है, यहाँ पे 15 सेंटीमीटर दे रखा है, L की value equal to theta R या फिर आर थीटा, तो थीटा की जगह अपने को थीटा फाइंड करना है और आर अपना अभी भी 75 है, यानी कि थीटा की वैल्यू यहाँ पे कितना आ गई, पंद्रह बट्टे पिचहत्तर, यानी कि एक बट्टे पांच रेडियन, एक बट्टे पांच रेडियन अपना आंसर आ गया। ठीक है, पार्ट 2 का।
सेम फॉर्मूला है भाई, एक वर्त की सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला का यूज कर रहे हैं अपन। वो क्या था अपना, वो था अपना कि L equal to 2 pi R। तो L equal to 2 pi की जगह जो थीटा है वो थीटा रख दो, बस वही चीज अपन यूज कर रहे हैं। थर्ड वाला पार्ट देखिए इसका, थर्ड पार्ट में क्या गिवन है कि 21 सेंटीमीटर, तो L equal to अपने को पता है कि थीटा R या R थीटा होता है, तो थीटा R रखा, यहाँ पे L अपने को दे रखा है 21 सेंटीमीटर एंड थीटा अपने को फाइंड आउट करना है, R अपने को 75 है ऑलवेज, राइट, 75 इससे डिवाइड हो जाएगा तो थीटा इक्वल टू कितना आ जाएगा 21/75, या इसको 3 से डिवाइड कर दो तो तीन सत्ते इक्कीस और पच्चीस दिया पिचहत्तर, तो सेवन बाई ट्वेंटी फाइव रेडियन, ये अपने पास में आंसर आ गया। गाइस देखिए बहुत आसान तरीके से मैंने आपको इस एक्सरसाइज के हर एक क्वेश्चन को सोल्व किया है, हर एक क्वेश्चन को, right. All the questions of exercise 3.1 chapter 3 class 11th maths I have solved in this video. So guys, if you enjoy this video, please give it a thumbs up and subscribe to the channel. Thanks for watching. See you in the next video.